नमस्कार दोस्तों मैं मुकेश सर्मा और आप देख रहे हैं मुकेश टक चैनल दोस्तों आज बात करने जा रहे हैं is not 2 किらएक केवारे में कि आपको 2 क्लोवाइक केवारें लेना सोलर इन्वेटर तो आपको MPP abundant सोले इन्वेटर कितने रुपे में मिलेंका क्या उसकी invest हैं और क्या उसकी फीचर है तो दोस्तों इसी के बारें discuss करेंगे shoulте हूए वीडियो के लाइक जो करना चेनल को सब्सक्राइब करें चलिए दोस्तों वीडियो श्टार्ट करते हैं दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं यह स्मार्टन सूपर 2200 MPPT इन्वेटर है दो किलोवाट का इन्वेटर है चौविस वोल्ट में अब जब यह चौविस वोल्ट में आपको किलियर हो गया होगा कि इसमें आपको दो बैंटी लगानी पड़ेंगी दो बैंटे के साथ में यह चलेगा दो किलो बाट का इन्वेटर है और इसमें इन्विल्ड MPPT चार्ज कंट्रोलर इसमें मिल रहा है जो कि 30% जो आपकी सोलर एनर्जी है उसको सेव करता है कम्प्रीजन में PWM चार्ज कंट्रोलर के तो वो इसमें इन्विल्ड मिल रहा है आपको कि जो maximum आप इसमें पैनल लगा सकते हैं वो इसमें maximum पैनल आप 1000W के ही लगा पाएंगे ऐसा नहीं आप 2 किलो बाट के इसमें पैनल लगा लेंगे यहाँ पर थोड़ा सा disadvantage है इसका कि आप इसमें एक किलो बाट के पैनल लगा पाएंगे लेकिन आप लोड इसमें 2 किलो बाट तक का करीब 800-800W तक का आप इसमें लोड चला पाएंगे 800W मान लिज़ाएंगे और बैटरी इसमें रिक्वाइड है दो बैटरी इसमें आपको चाहिए 100 A's से लिकर करीब 220 A's तक की दो बैटरी आप ले सकते हैं दो बैटरी के सेट आप लगा सकते हैं इसके साथ में क्योंकि यह 24V पर रन होगा इसमें आपको 30 A's का पावर करेंट मिलेगा 30 A's तक का ही सपोर्टिंग कराएंगा पैनल को इसलिए आप इसमें 1000 Watt के ही solar panel लगा पाएंगे अगर इसमें MPR सपोर्टिंग ज़्यादा होती तो आप इसमें ज़्यादा पैनल आप लगा पाते हैं अब इसकी जो reverse जो supply होती है वो उसको control करने के लिए feature है इसमें आपकी जो reverse supply जो पैनल में ना जाए उसको control करेगा है पूरी तरीके से और एक इसमें monitory है समझें smart inverter है जैसे कि पैनल से अगर आपकी supply कमा रही है और grid से भी आ रही है अब वो उस condition में manage करेगा उसको कि अगर पैनल से सपोर्ज कीजिए charging lack supply नहीं आ रही है बैंटी को charge नहीं कर पा रहा है तो दोनों से वो manage करके grid से भी और solar से भी दोनों से वो बैंटी को charge करेगा दोनों supply start रहेंगी जब solar की supply बंद हो जाएगी तो उसके बाद में ये grid से लेना start कर देगा और बाकी इसमें जो feature है ये डाल दिये हैं बाकी आप देख लीजे एक वाल ये features हैं जार रुपे का ये आपको मिल रहा है MPPT charge controller के साथ में 14,000 रुपे के मिल रहा है ओप ग्रेट ये solar inverter है तो दोस्तो इसलिए इसकी थोड़ी सी cost कम है क्योंकि ये load तो 822,000 वाट तक का उठाएगा लेकिन इसमें हम पैनल जो connect कर पाएंगे इसलिए इसका थोड़ा सा price भी उसी जाब से कम है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छी लेगे तो वीडियो को लाइक जरू करना चैनल को subscribe करें और share करें चलिए जस्तो मिलते हैं अपनी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार